हे स्टूडेंट्स, बच्चों, हमारा जो चैप्टर है The Gifts of Wali Dad, इसका कल लास्ट एक्सप्लेनेशन पार्ट हमने ख़त्म किया है एंड आज हमें अपनी फेयर नोटबुक में इसके वर्ड मीनिंग्स करने हैं। ठीक है बच्चों, तो सारे वर्ड मीनिंग्स आप अपनी फेयर English literature की फेयर नोटबुक में बहुत अच्छी नीट हैंड राइटिंग से लिखोगे, वर्ड्स ब्लैक पेन से एंड उनकी मीनिंग्स ब्लू पेन से। ठीक है बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं। यूजुअली सारे वर्ड्स हम लोग डिस्कस करते वक्त, चैप्टर डिस्कस वक्त करते वक्त समझ लेते हैं क्या है उनका मीनिंग, बट स्टिल राइट, जैसे हम लोग हमेशा करते हैं। सो फर्स्ट वर्ड है पेरी। पेरी बच्चों मैंने आपको बताया था कि peri Indian word for fairy, fairy को किसी किसी इंडियन पार्ट्स में पेरी भी कहा जाता होगा। ठीक है, इसमें एक चीज़ मिस्टेक हुई थी बच्चों, हम लोग जब एक्सप्लेनेशन कर रहे थे तो मैंने पेरी को सर्वेंट से कंफ्यूज कर दिया था, राइट। तो आप ये याद रखेंगे पेरी वर्ड का क्या मीनिंग होता है, फेरी होता है, ना कि सर्वेंट। नेक्स्ट है सिंपल्टन। सिंपल्टन मतलब एक सीधा साधा आदमी, सिंपल मैन। नेक्स्ट है म्यूज्ड, मीन्स थॉट ओवर, उसने सोच विचार करना, चिंतन करना किसी बात पे। नेक्स्ट है एग्जेम्पलरी। एग्जेम्पलरी मतलब जो इतना अच्छा हो कि आप उसका उदाहरण दे सके, हिंदी में हम कहेंगे उदाहरण देने योग्य, worth giving an example of, जिसकी इतनी वर्थ हो। ठीक है, ब्लू ब्लडेड, बच्चों ये हमने देखा था ब्लू ब्लडेड रॉयल, मतलब जिसकी बहुत ज़्यादा हाई रैंक, हाई स्टेशन, मतलब कहने का मतलब है जो एक राजसीय परिवार में पैदा हुआ हो। ये एक बच्चों फ्रेज़ है जो दिखाता है आप बहुत ज़्यादा हाई रैंक हो, हाई बर्थ के हो, आपकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। नेक्स्ट है ओवरऑड। ओवरऑड मीन्स इम्प्रेस्ड या अननर्व्ड। बच्चों आप अननर्व्ड मत लिखिएगा, इम्प्रेस्ड लिखिएगा। ठीक है, जहाँ पे आपको टू वर्ड्स दिखे तो आप उनमें से कोई एक ही लिखिए, इट्स ओके। देन है परप्लेक्स्ड। परप्लेक्स्ड मतलब बच्चों परेशान हो जाना, बहुत ज़्यादा वरी करना। अनमैच्ड, आउटस्टैंडिंग, कंसेंटेड, किसी के साथ एग्री करना। प्रॉम्प्टली, रेडली मतलब पूरा बिल्कुल टाइम पे, पंचुअली, बिल्कुल रेडी हो आप किसी काम के लिए। म्यूल लोड्स, म्यूल लोड्स मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था। नेक्स्ट है एक्सपेंसिव, महंगा, कॉस्टली। अनसरपासेबल, ये भी बच्चों सिमिलर है अनमैच्ड से, बहुत ज़्यादा हाई लेवल का, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग। ठीक है, म्यूल लोड बच्चों आपको याद है ना, एक, एक म्यूल, एक खच्चर जितना लोड उठा सकता है उसको म्यूल लोड कहते हैं। स्टिरअप, स्टिरअप क्या होते हैं, जो हॉर्स होता है, हॉर्स की जो सैडल होती है बच्चों, जिस पे बैठा जाता है, गद्दी कह सकते हो आप, उसकी साइड पे मेटल के ऐसे सपोर्ट्स लगे होते हैं जिस पे पैर अपना अटका सकता है हॉर्स चलाने वाला। नेक्स्ट है लिवरीड, मीन्स स्पेशल यूनिफॉर्म पहने हुए। यहाँ पे बात किसकी हो रही है बच्चों? ये सब स्टिरप, लिवरीड, अनसरपासेबल, ये वर्ड्स यूज़ किए जा रहे हैं जो किंग ऑफ नेकाबाद ने जो गिफ्ट्स वालीदाद को सेंड किए थे उनके लिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है stupefied. Stupefied means unable to think properly. कभी कभी क्या होता है हमारे साथ कि हम लोग कुछ सही से सोच नहीं पाते हैं, राइट? हमारी थिंकिंग कैपेबिलिटी थोड़ी इफ़ेक्ट हो जाती है, तो उसको ही क्या कहा गया है, स्टूपेफाइड। नेक्स्ट है हैवी हार्ट, दर्द भरा दिल, आप इससे समझ सकते हो। सॉरो मतलब दर्द या दुख। Befall, befall means something bad to have happen to someone, किसी के साथ कुछ बुरा होने वाला है तो ऐसा कहेंगे this will befall on him. Scimitar होता है एक छोटी सी बच्चों स्वॉर्ड, स्वॉर्ड मतलब तलवार, छोटी तलवार जिसका ब्लेड जो होता है वो कर्व होता है। पर्सोना किसी की पर्सनैलिटी। मॉडेस्ट, हम्बल, प्लेन मतलब सीधी सादी, उसकी हर्ट के लिए यूज़ किया गया है बच्चों ये वर्ड। नेक्स्ट है गेप, बहुत ज़्यादा वंडर वाले एक्सप्रेशन के साथ देखना किसी चीज़ को। एडवेंट मतलब आना, किसी का आना, arrival. Newly wed people who have been married quite recently. Newly wed कौन से होते हैं बच्चों? जिनकी हाल ही में शादी हुई हो, है ना, एक महीना पहले या कुछ महीने पहले, ठीक है, तो उनको हम लोग न्यूली वेड कहते हैं। तो ये था आज का आपका वर्क। आज के असाइनमेंट के लिए बच्चों आपको क्या करना है, इसी को अपनी फेयर नोटबुक में लिखना है।